प्रिय मित्रों, सुप्रभात। ज्ञानसागराच्या भेटीसाठी चला प्रवाहित होऊया। प्रादेशिक विद्या प्राधिकरण मुंबई प्रस्तुत कथा सरिता इस उपक्रम में आपका स्वागत है। बाल मित्रों, आज का वार शुक्रवार 29 अक्टूबर 2021। आज का पंचांग आश्विन कृष्ण अष्टमी, भारतीय सौर शके 1943। प्रिय बालकों, आज का दिन विशेष। 1894 आज ही के दिन महाराष्ट्र ग्रंथोत्तेजक संस्था की स्थापना हुई, डेक्कन वेर्नाक्युलर ट्रांसलेशन सोसाइटी। 1985 आज ही के दिन भारतीय प्रसिद्ध बॉक्सर विजेंद्र सिन्हा का जन्म हुआ। 1996 आज ही के दिन मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से दिए जाने वाले तानसेन पुरस्कार के लिए महान गायिका गिरिजा देवी को चुना गया। आज ही के दिन दर वर्ष अमेरिका में बेघर बिल्लियों के लिए लोगों के मन में प्रोत्साहन पैदा करने के लिए इंटरनेशनल कैट डे मनाया जाता है। यह दिन पहली बार 2005 में मनाया गया था। इस दिन को बेघर बिल्लियों के नाम से याद किया जाता है और उन्हें आश्रय देने की कोशिश की जाती है और लोगों को उन्हें गोद लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। तो प्रिय बालकों, हम चलते हैं आज बिल्लियों के प्रति जानकारी प्राप्त करने के लिए, ठीक है। बिल्ली एक मांसाहारी स्तनधारी पालतू पशु है। इसकी सुनने और सूंघने की शक्ति प्रखर है और ये कम रोशनी यहाँ तक कि रात में भी देख सकती है। बिल्ली का शरीर छोटे-छोटे रेशमी बालों से ढका होता है। ये एक छोटे शेर के शिशु की तरह दिखाई देती है। बिल्ली के मांस पट्ठों में लचीलापन होता है, जिसके कारण वो लंबी छलांग लगा सकती है। अगर वो ऊंचाई से गिर भी जाए तो भी उसे किसी तरह की कोई पीड़ा नहीं होती। बिल्लियाँ विभिन्न जाति, विभिन्न प्रकार और विभिन्न रंगों की होती हैं। बिल्लियाँ कई प्रकार की होती हैं, जैसे प्रोफिलीज ओर्टा, फ्लीज नेग्रेप्स, कैराकॉल, कैटोपोमा टेमेनकी और ओरिलोरिस जैकबाइटा इत्यादि।
एक बिल्ली के छोटे बच्चे के मुँह में 26 दांत होते हैं, जबकि बड़ी बिल्ली के मुँह में 30 दांत होते हैं। एक स्वस्थ बिल्ली का वज़न लगभग पाँच से आठ किलो होता है। बिल्ली एक टेमेनकी और ओरिलोरिस जैकबाइटा इत्यादि। एक बिल्ली के छोटे बच्चे के मुँह में 26 दांत होते हैं, जबकि बड़ी बिल्ली के मुँह में 30 दांत होते हैं। एक स्वस्थ बिल्ली का वज़न लगभग पाँच से आठ किलो होता है। बिल्ली एक समय में एक से दस बच्चों को जन्म देने की क्षमता रखती है। बिल्लियाँ अपना शिकार चुपके से घात लगाकर करती हैं। इनको मांस, मछली, चूहे, पक्षी जैसे प्राणी का शिकार करना पसंद होता है। हम्म ये दूध भी बड़े चाव से पीती हैं। शरारत करना, म्याऊं म्याऊं करना, घूर घूर करना, फुनकारना और बड़बड़ाना इनके आपसी संचार के विभिन्न रूप हैं। अमेरिका में काली बिल्लियों के होने को अशुभ माना जाता है, जबकि बर्तानिया और जापान में काली बिल्लियों को शुभ माना जाता है। सबसे ज़्यादा बिल्लियाँ अमेरिका वालों ने पाल रखी हैं, जिनकी संख्या 750 करोड़ से ज़्यादा है और चीन में बिल्लियों की संख्या 550 के करोड़ के आसपास पाई जाती है। इतिहास गवाह है कि बिल्लियों को पालने का मकसद यह था कि वह चूहे खाती हैं और इस प्रकार अनाज सुरक्षित रखा जा सकता है। इनकी आबादी विश्व भर में मिलियन से भी ज़्यादा है। कितने मिलियन? 50 मिलियन से भी ज़्यादा है। बिल्लियों के प्रति कुछ विशेष बातें। बिल्ली का दिमाग 90 प्रतिशत इंसानों जैसा होता है। बिल्लियाँ आठ से दस घंटे सोती रहती हैं, यानी अपनी ज़िंदगी का सत्तर प्रतिशत हिस्सा वो सोकर गुजारती हैं। बिल्लियाँ जितने समय तक चलती हैं, उससे आधा समय खुद को चाटती रहती हैं। बिल्लियाँ पानी से डरती हैं। एक सर्वे से पता चला है कि दुनिया भर में जंगली बिल्लियाँ साढ़े इकतीस करोड़ से ज़्यादा छोटे छोटे जानवर, पशु पक्षियों को खा जाती हैं।
आजकल प्रसिद्ध शहरों में बिल्लियों को पालने का चलन हो गया है। पालने का रिवाज आम होता जा रहा है। इनके लिए विशेष रूप से भोजन तैयार करने के उद्योग और व्यवसाय को काफ़ी प्रगति मिल रही है। बड़ी बिल्लियाँ जंगली और ख़तरनाक हानिकारक होती हैं। बब्बर, शेर, चीता, तेंदुआ और बाघ, इन सबको भी बड़ी बिल्लियों की जाति में अनुक्रमणित किया जाता है। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।